सपने पूरे तो होते नहीं है इनके पीछे तो दुनिया भागे है सपने देखे बिना क्या सिंदगी है आगे तो जाना है आगे बढ़े हम चलते चले हम तो कभी ना ठकते है आगे बढ़ेंगे हम रोकेंगे ना अब हम सपने पूरे तो होते नहीं है इनके पीछे तो दुनिया भागे है सपने देखे बिना क्या सिंदगी है आगे तो जाना है सपने पूरे तो होते नहीं है इनके पीछे तो दुनिया भागे है सपने देखे बिना क्या सिंदगी है आगे तो जाना है आगे बढ़े हम चलते चले हम तो कभी ना ठकते आगे तो जाना है आगे बढ़े हम चलते चले तो झाना है प्रदान मार्केटिंग कंपनी आपको किछन के कुछ प्रदक्स दिखाना चाहती थी रुको मेरे किछन का काम देखने वाली अभी ड्राइविंग सीखने गई है अगर उसने मुझे तुम्हारे साथ देख लिया तो मुझे हमाले जाना पड़ेगा चलो जाओ यहां से बोलो प्रिये सुनिए जी लूसी ने कहा मैं और पांच मिनिट तक ऐसे चलाती रहूंगी तो गाड़ी सीख जाओगी वैसे तुम घर पर क्या कर रहे हो टीवी पर प्रवच्चन सुन रहा हूं अहां अच्छा सुनो बिन्यी इसके बाद सूपर मार्केट जाओंगी खरीदा हां ठीक है अच्छा तो तुम होम अबलाइंस से हो अच्छा अंदर आजाओ हूं सर कैस्ट रोड नहीं सर अगर आप सच में इंट्रेस्टेड हैं तो मेरा एक साइट बिजनस भी है नई फिल्मों की सीडी सिर्फ सौ रुपे में देती हूं अच्छा दिखाओ दिखाओ आपका भी विस्नस है पुलिस में हूं तो नई फिल्मों की पारेटेड सीडी बेचना ही तुमारा धंदा है सो चुप रहा हो यह सारे ठोज सबूत है तुमारे जुरूम के नॉन बैलेबल अपराद है यह तो प्लीस सर मुझे छोड़ दीजे मुझे पैसों के जूरूर थ यह सब तो नॉर्मल फिल्मों की सीडी है वो सब है क्या वो सब मतलब एडल्ट मूवी के बारे में पूझ रहा हूं अरे है की नहीं हाँ यह सब रख ले चेक करने देखता हूं फिर बताता हूं क्यों हैसरे से संब कल़ने फिल्मों हम चाता है अरे बापरी यह यह जय कciu है आरे यह चीजी में मेरी प्यारी बेहन, तुम्हें समत करो, अभी अभी तो सस्पेंशन और गौर्ड से प्रात्ना करने के बाद ही मुझे नौक्री वापस मिली है, मेरी बेहन, प्लीज़, तुम जेसा कहोगी वैसा करूँगा, सिपोन पुछ रहा है, चैनल से होगा, हलो, वेनू, मेरा नाम वेनू है, एक फेमस्टीवी चैनल का एक फेमस्ट कैमरा मैन, मुझे पता है सर, मैं आपसे मिला भी हूँ, तो आगे के इंट्रोडक्शन की सवरत नहीं है, बिल्कुल नही अगर प्राइम टाइम न्यूज में हमने, उस महिला के साथ तुमारा वो वीडियो चला दिया, तो बताओ कैसा लगेगा, नौ, मैं तो कतम ही हो जाओंगा, आप बताइए ने सर, मैं क्या करूँ, लड़की के हाथो बिजवा देना, बिजवा दूँगा सर, ओके, लो, सर अरे, यहाँ क्यों पड़ा है, हमें सब नहीं चाहिए, हमें हमारी शैलरी दे दी के, ऐसा कुछ नहीं है, तो सिक्रीटी है तुमारी, अरे, जाकर न्यूज टेली कास्ट करो, पैसे आदे गंटे में आ जाएंगे, पिछले चार मिने से यही बाते सुन रहा हूं, लेकिन अ यह तीन लाख, यह देखो तीन लाख रुपे, अपना हिसाब किलियर कर लो, फिर बाद वह मत कहना, कि मुझे रिशी ने पैसे नहीं दिये, सुनो, मुझे न्यूट पढ़ने को देरी हो रही है, मैं अपना हिस्टा के लेता हूं, अरे, भारत विजन का आईडी कार, फिर स सबको पपचल जाता, ओहो, एथिक्स के बाते कर रहे हो, तभी तुमने भारत विजन छोड़कर, अपना खुद का एंडिया चानल शुरू कर दिया, एंडिया, और अब क्या कर रहे हो, हेड होने के नाते अपने स्टाफ को स्टालरी भी नहीं ने पा रहे हो, वैनू सर जै किसी दूफरे चैनल से न्यूज खरीद के अपने चैनल पर चला दो, हमेशा ऐसे ही तो करते हैं, हाँ, ए रुको, सर, दो न्यूज उठा उसको जोड़कर चैनल पर चला दे, क्या करें सर, सुन, जैसे के हमारे मानने मंतरी सैक्स रेकेड में वाल्ब थे, उससे ऐसा लगत चोड़ना पड़ा, सुनके हैसोगी तुम, अपने सैटिसफेक्शन के लिए मर रहा था मैं, समझे, हम, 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 हे भगवान, बैनू, उसको पता चल गया, क्या, हे भगवान, कहीं दिनिस जान तो उन्हें फोन नहीं कर दिया, कल ताउन होल्फी मिलेगा, क्या, किस पांच साल के बाद दिल्ली से वापिस आए हो, और कितने आराम से कह दिया कि मैं वापिस आगया हूँ, वकवास कर रहा है, बिना कुछ काम कि ये भविश में, एक आदर्श बन कर दिखाएगा, पैसे भी तो जरूरी है, उसके लिए, हाँ, इंदू, राउटर्स और CNN के ऐ इसाइम्मेंट में उसने इतने पैसे कमाई हैं कि कोई भी कैमरा में 3-4 साल की महनत के बाद भी नहीं कमा सकता, जब भी कोई सेंसेटिव इशू होते हैं, तो दिल्ली के सभी चैनल इसी की सर्विस मांगते हैं, इंटरनेशनल आवार्ड और रोरी पैक आवार्ड, ये सब सूरज, रेनुका मैम आ गई, सूरज अगर तुमने रेनुका मैम के काम में डंगा डाला, तो समझो तुम्हारे लोक्री तो गई, वो देख किधर हा रही है, मुझे जो चाहिए, इस से नहीं लूँगा, स्रियो विजय कुमार से लूँगा, मैंने कभी भी एक शब नहीं इसने मेरा और मेरी बीवी का शिफ्ट अलग कर दिया, मेरी मौनिंग 6 to 6 की शिफ्ट लगवा दी, मेरी बीवी की नाइट 8 to 8 की शिफ्ट लगवा दी, तुझ जानता है, पूरी रात मैं तारे ही गिलता रहता हूं, मैं के चुप रहूं, यह ना, जूनियर रिपोर्टर की पोस्ट में इस चैनल पर आई थी और तब मैं सब एडिटर था, बड़ी आई खुद को एडिटिव एडिटर समझती है, अरुन कम यह, रन डाउन में सबसे पहले मंत्री ची के सेक्स राकिट की खबर होनी चाहिए, महिला समाज सवे का शार्दा और रिटाय डियस पी दाम नमस्कार, मैं रेनुका और अब मुख्य समाचार, वड़ाकर सेक्स राकिट में मुख्य मंत्री कुंजु मोईदीन का भी हाथ है, डियस पी ने इसकी पुष्टी की है, कुट्टी कानम आदिवासिक शेत्र में भू माफियों ने कागजातों के साथ हेरा फेरी की है, और अ समाचार विस्तार में मंत्री कुंजु मोईदीन भी इस केस का हिस्सा है, ये बात विवाद का विशय बन गई है, भुलड़की जैसे प्रतारित किया गया है, उसने अपने मुख्य बयान में मंत्री कुंजु मोईदीन का भी नाम दर्ज करवाया है और ये विवाद का पिछले चार दिनों से मंत्री कुंचमोई दिन दिल्ली में थे ताजा खबर के अनुसार उन्होंने अभी नेदुम शरी एरपोर्ट पर लैंड किया है सर में आए येस हाँ बोलो एक कंप्लेंट है सर तुमारी या बीवी की ओ मतलब सारा खेल आपकी सहमती से हुआ है देखो यहाँ पता भी हिलता है तो मुझे पता चल जाता है एक मैना हो गया है सर सारी शी विल डिसाइड अगर वो डिसाइड करेगी तो मेरी मा का श्राब देख सकती है देखे सर शिफ्ट के लिए उससे बात करो वो कोई देवी जो उसके आगे मैं हाथ जोड़ू देखो तुम उससे जाकर सीधे बात करो मेरे से यहाँ पर खड़ेओ कर बहस मत करो सर आप कुछ करो ना नहीं आ गई मुसीबत हम इसले तंख्वार नहीं देते कि लोग यहां बैठकर गॉसिप करें शिफ्ट चेंज करने का सवाली नहीं अगर मानाफटा के नाते देखे तो टाइम रेटिंग के टाइम पर तो मानाफटा नहीं दिखती सहानुबते क्यों नहीं दिखाते तब ज्योंति कि आम मशीन सुनो मैंने अपनी पूरी जिंदेग में कुछ महिला समात सविक और पार्टी मेंबर्स भी है अब नियूस समाला मैं लाइफ समालती हूं एनरजी देखी फोकस चैनल के पाश शूट करने के लिए वेनू है राउटर्स वेनू यहां पर दिल्ली से अभी एक हफ्ते पहले आया है पुराने केस की चानबीन करने क पता नहीं क्या होगा खाली टाइम में यह न्यूस भी कर लेगा आज के लाटी चार्ज में सिर्फ एक लाटी इसके सर पे लग चाह सारा खेल कटम मेरे दिल को चैन मिलेगा क्या कहा अब रीदी तुमने वेनू सर को देखा वेनू सर कवर करने के लिए आ रहे हैं ऐसे फालतो स्टोरी के लिए वेनू सर आएगे हमारे वाइस प्रेसिडंट ने रिक्वेस्ट किया था उनने आने के लिए मंत्री ची आने वाले हैं वेनूची कहा रहे हैं अब क्या होगा जब तक मैं यहां से बाहर नहीं निकलता मुझे कुछ नहीं है लेकिन हम शौर नहीं है से आपके अपनी पार्टी के सदसे समस्या खड़ी कर सकते हैं समस्या खड़ी करना और सुल्जाना यह बहुत आसान काम होता है यह सब तुम लोगों के बस की बात नहीं है रुको मैं दिखाता हूं और मेरे साथ कर दो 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 मैंने कहा ना मेरी बात चुप हो जाईए आरे सुनिये तो मैं यहाँ पर आई सभी महिलाओं की बहुत इज़त करता हूं आप एक बार मेरी बात सुनिये उसके बाद जितने चाहे नारे ले आईए आप लोग जो मिलकर यहां सारा अंगामा कर रहे हैं इसकी वज़या वो डियेश पी है यही तो मैं समझाना चाह रहा हूं पूलीस अपनी शान्बीन कर ले अपनी तसलिए कर लें उसके लिए मैं पूरी तरह तैयार हूँ अगर आप लोग चाहते हैं कि जब täll चानले वीन हो मैं अपनी कुर्सी छोड़ दू ऊगर मेरी पार्टी या मुख्य़य मंदरी कहें तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ य जादा भागने से कोई पादा ने चार लाइनों में सब कुछ खत्म हो गया इतनी सी नियूस को पूरा देन टेलिकास नहीं कर सकते हैं क्या मैं तो इसलिए थे कि विनों कवर करने के लिए आ रहा था अगर वो आसपास ने दो धमाका हो सकता है चली आप लोग पीछे अट जा हृटे एककांव मुझे जुट कुड़ा नहीं ठरदोमारा क pau जोड़ना फिसमें मुझे जूता मारा हैं धरीसें आफ we इजयोंगे जएंपिछें हम एक diversus मुझे दीन आप एप एक जुमस मेंपाइब एक जाओ... बाहए पीज़ाए! आप एक हाओ!! जाप एक हाओ!! वाओ ले एक हाओ!! अबचिंगा, भारो!! खुझ वे अट, बुझ जड़ मुझे झ मारे भनोगा कोरॉ कि पिरो दॉफ ABOUT हुआ सब्सक्राइबlar कर भंगा कश भुप घप ये? तो हुआ 주iene… तो हुआ। किसी गाम के ही नहीं हो तो कि यह नहीं को जुखेड़ा नहीं होगा ना यह वहीं से इसने मुझे जूता भेक्टेवे देख लिया क्या वहीं देख लिया तो कि यह लो और जा कर चला दो तेंक यू सर्ट ने बड़ी शांति और कुठीटी के साथ अप्री बात रखी और दुना किसे हंगामे के सभा लगबग समाप्थी हुई थी तभी किसी ने मंत्री जी पर चूता थेग गया तभी कौन करता है इसे भड़क गए और हंगामा करने ल देख रहे हो इधर क्या गडबड हुई है अगर एक सेकंड में एक टांग पर अगर 180 डिग्री पर घूमें तो उसका इंपक्ट बहुत ही कमाल का होता है देख रहे हो मैंनू दो सेकंड में हम दो टांगों के इस्तेमाल नहीं कर सकते क्या कर सकते हो लेकिन फिर जो फोटेज रिकार्ड होगा ना वो सब बखवास ही होगा और अच्छे फेमस चैनल इसको एडिट कर देंगे और जो मैं शूट करता हूँ उसमें कुछ एडिट नहीं होता मेरे भाई वहाँ देख इसमें कासी लोग हाई दी हुए और तई लोग असक्ताल भ को शूट किया अब मेरा फूटेज इसमाल करके अपने लड़कों को एडिटिंग शिखा रहे हो जदों को कटिनुडी के बारे में कुछ पता ही नहीं है क्या का सौरी सौरी क्या मैं क्या करूंगा सौरी का अपना सौरी अपने पास रखो यह क्या बक्वा सेर जिंदगी में कुछ करना है या बस किकी करते रहोगे इनको तो शूट का यह भी नहीं आता अंस क्यों रहते यह दोनों मेरे दोस्ते हैं इन दोनों के नाम पास उपरेट फिल्म हैं यह मेरे चैनल के लिए किसी प्रोग्राम के चलजा करने आए हैं बात करते हैं आण में जा इस सिनेमा हाँ एक पैख है यह वेडू अपने आपको समझता क्या है रिशी जैसे की चाहिएगी दुकान पर कोई सैना की कहानिया सुना रहा हो बिल्कुल आर्मी स्टोरी कार्गल वार जो डिफेंस मनिस्ट्री के लिए कवर किया था हम वैनू मुंबई दाज होटल में टरेरिस अटेक उस कमांड और प्रशन को किस ने कवर किया था किसी एजन्सी के लिए एजन्सी नहीं खुद के लिए किया था वेरी गुड़ सर आप वेनू कहा है अंदर ही है आईये ओके वेनू देखो हो सोमराजन सर रिशी को फोन किया तो पता चला तुम यहीं हो चिंता मत करो ज्यादा परशाद नहीं करूंगा ओ चूटी गवाई दो ताकि अच्छा हो सके लेखो आज मुझे एक फैक्स मिला है कि मेरा किस खत्म हो गया वह आपके लिए था मैं यहां पांच साल बाद आया हूं ताकि मैं अपनी पुरानी गलतियों को सुधार सकूं लड़ू अच्छे दिख रहे हैं थैंक्स थैंक्यू जब मैं यहां से जा रहा था तब मैंने कसम खाई थी कि यहां वापस नहीं आऊंगा लेकिन यहां वापस आना ही पड़ा लगता है कुछ अच्छा होगा अरे इनने नहीं जानते एस्पी सौम राजन सर स्पिशल ब्रांच कुछ दुनों के लिए सस्पेंड हैं एक क्रिमि इस गाड़ी में reverse gear है क्या इस गाड़ी में reverse gear नहीं है लेकिन यूटन मार सकते हैं वेनू यूटन ले ले यह लोग इस कहानी के बारे में नहीं जानते इसको ये समझ भी नहीं पाएंगे तो सुनाव ना हां तो सुना देना है जा प्लीट सर लगभग साथ दिन के भूख हर्ताल के बाद समाज सेविका और कवीत्री राधादेवी का स्वास्त बुरी तरह बिगड़ गया है इसलिए पोलिस ने उन्हें अरेस्ट करके हॉस्पिटल में भर्ती किया है उनकी मांग है कि चम्बाकरा मामले को सुलजाया जाए उन्होंने घोशना भी की है कि अगर उनकी बात नहीं सुनी गई तो वो सामुही क्रूप से भूखरताल और आंदोलन करेंगी अरे वेनु सर आगे वेनु सर पोलिस अंदर जाने से रोक लिए यह कमिशनर की पर्मिशन अगर लड़की को एक घंटे बाद होश आता है तो इंटर्व्यू ले लेना चोड़िये मुझे तड़कते बड़कती विर्ची को नहीं है जूनिया रिपोर्टर भार भीजिए अब मेरी बात पार लीजे चोड़िये मुझे क्यों चिल्ला रही है छोपड़ पट्टी चाहिए क्या यू कमाल है कि पुलिस पर हाथ उठाने के हिम्मत कैसे लड़कियों से निपटने के लिए लड़कियों को सिर्फ लड़की चू सकती है इंस सब को उठाकर पुलिस में डालो अबकियों पंत्रिकार पर हाथ कैसे उठाया चाहरो इस हराम खोर को वेनु सर है रॉटर्स वेनु कर दो कर दो किर दो कर दो कर दो हो हदा है भाइज हज सब्सक्राइब है हां बताओ क्या रेपोर्टर रेक्वाद्टे अर्डेजक्प सौमराजन ने धकका मारा हाष तुमने देखा मैंने बड़े प्यार और शांती से कहा कि एक लड़की के साथ इस तरह हरकत करना कि आपको शोभा देता है पर उन्होंने मुझसे कहा तुम होते कौन हो बीच में बोलने वाले फिर उन्होंने मुझसे कहा कि इधर मेरे पास आओ और फिर मेरे कान पर एक जोर का चाटा जड़ पोड़ दिया मेरा कार और यहां मेरी चाटी पर लात मारी और उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं उसके बाद क्या हुआ पता नहीं प्लीज अब बड़ा दर्थ हो रहा है सब लेख लिए ना ओके डॉक्टर हां सट्डिफेट तैयार है आप जाके लिए सकते हैं जी चल पट्टी हटाने से कुछ नहीं होगा यह कभी सुन नहीं पाएंगे वैसे कोई सीरियस बात तो नहीं है ना डॉक्टर कि यह ड्रम फट चुका है सुनने के लिए मशीन लगानी पड़ेगी थोड़ी सावधानी बढ़ती हैगा ठीक है कि वेनु टेंशन नहीं है क्या वो वेनु टेंशन मत लेना तुम्हें सुनकर थोड़ा बुरा लगेगा अब मैं तुम्हें कैसे बताओ कि डॉक्टर ने क्या है यार इमोशनल फिल्म की तरह क्या अटाक अटाक के बोल रहा है भाई तुझे तुझे कैंसर हो गया है बलड हो गया हो तुमने हमेशा के लिए अपने कान खो दिये हैं वो डॉक्टर कह रहा था कि सुनने के लिए कान में हेरिंग मशीन लगानी पड़ेगी हाँ कि अब यह भी गए एक बार एक चित्रकर ने एक लड़की के प्यार में पढ़कर अपने दोनों कान काट दिय Summit और हे प्रिये मैंने भी अपने दोनों कान खो दिये तुम्हारे लिए वो भी बिना प्यार में पड़े इसलिए मेरी आभारी रहना वह बात जो तुमने कही ना कॉन सी बात वही बात तुमारा मामला सेट हो गया तो प्यार हो सकता है अब तो देर हो गई पहले से तिंदोर हो हुआ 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 है यह भगवान उसके बाद एन्हें दोबारा मिलना चाहिए था लेकिन प्यार व्यार नहीं हुआ यहीं उसको सर पर चड़ाए रखें आपके इस प्यार की शुरुवात का असली कारण तो भी था आगे मैं इस काड़ी से गाइब हो गया अच्छा चलता हूं गुड़ नाइट गुड़ नाइट प्र क्या हुआ थे उसके बाद प्रेस मीटिंग शुड़ो होने वाली है मैं बार में फोन करती हूं है बहुत जरूरी है एक दम एक्स्क्रूजिव उसको कवर करना है किस बार में मुझसे मिलो फिर बताता हूं बहारी हूं मुन अच्छा सुन इसक्लूजव न्यूज मिली है उसी के लिए जा रही है लेकिन कवरेज के लिए कोन आएगा कवर करने के लिए आ रहे है ना वेनू सर रॉइटर्स वेनू का आ जाओ बैठो इसा के एक्स्क्लूजव है बतात केस्ट हाउस रिशी के चैनल में पैसा लगाने वाला यह वही आदमी है उसी का है इसमें क्या एक्स्क्लूजव है है ना यहां और कोई नहीं है बस हम दोनों ही है एक्स्क्लूजव मतलब यही हुआ चलो चलो आओ ना यही बेनो रुको में आओ क्यूं इरादा क्या है इरादा वहीं जो होना चाहिए अच्छा तो जाओ दिवाद चड़के दिखाओ ओ्त प्लीज, शादी से पहले नहीं, कर सकती, क्यों, ऐसा ही सोच रही हो न, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा, तो फिर? अरे बापरे, ये बात सुनकर तुम कितनी उदास हो गई है न, अच्छा, अरे चलो नरौ, चलो, खाना बनाना आता है? बिल्कुल आता है ओके किचिन कहा है वहाँ है क्या लोगे चाय या कॉफी वह बात में पहले मेरा गाना सुनना होगा गाना हाँ म्यूजिक ट्रैक करो के अमें अपने आने वाले भविश में दो चीजों का सामना करना पड़ेगा शायद इसके लिए जगड़ा भी हो सकता है एक तुमारी कुकिंग और दूसरा मेरा म्यूजिक मज़ा आएगा मैं इसको प्ले करके सुनाता हूं पहले दिवार चड़के दिखाओ फिर क्या हुआ आपका मूड ओफ हो गया सर कुछ बुरा हुआ क्या इसको बच्चा नहीं हो सकता इसी बात सोच सोच कर दुखिये यह तो कोई डॉक्टर से मिलिए कोई फायदा नहीं होगा बिलकुल भी कोई फायदा नहीं है अरे कोई ऐसे बच्चा कैसे बैदा कर सकता है यार बेवफा कहींगी चुडैल खून पीने वाली चीतर ना तुम यह नहीं कह सकते कह सकता हूं उसने मुझे भी दोका दिया है आगे मैं बताऊंगा बात तब किये जब मैंने भारत विजन छोड़कर अपना एंबिया शुरू वाले राजन कर्था जी टेरला राज्य सवा संसत के लिए रामंकित किये गए हैं इसका रिपोर्ट के पास एक दी उमिद्वार और एंपी नहीं है इसलिए हमने ये कवर दिखाया है यह मुझे शुब लक्षण दिखाए दे रहे हैं कौन सा लक्षण जब हमारा चैनल लॉंच हो रहा है तभी ऐसी स्थिती पैदा हो रही है अभी सारा महुल गरम है इन खबरों से हाँ सही कह रहे हैं आप इतना आप सोच रहे हैं उतना आसान नहीं है आज से सारे न्यूज चैनल वाले राजन करदा और ब्रह्मनातन पिल्लाई पर ही फोकस क करेंगे और हम एक एक्सक्लूसिव स्टोरी के साथ दो दिन में दर्शकों का ध्यान अपी तरब खीच लेंगे फिर उसके बाद देखना सारे चैनल खत्म कुछ रोमांचिक स्टोरी मेरे पास एक्सक्लूसिव स्टोरी रेडी है ना बस हमें यह तकरना है कि कौन से स्टोरी भी चलाएं इन सब में से एक है चिसे हम नजर अंदाज नहीं कर सकते सबसे एक्सक्लूसिव है और वह है वेनु अहां दूले राजा अरे यह है बैनु अरे कौन नहीं जानता है इनको कैल्विन जोसिफ मेरे पाडनर मैं जानता हूं इनको इस पर सारा पैसा मत लगा देना चलो है चलो हम लोग शादी कर रहे हैं है ना कोई इंटेशन नहीं होगा क्योंकि रिजिस्टर मेरे रिशी ने बताया था बधाई हूं थैंक्स अरे बैनु कल सर्फ सेगनेचरी करना है ना रेनु को लेकर कहीं दूर मत चले जाना मेरी साब एडिटर है चल्वे जमीन पर आजा अभी चलन शुरू नहीं हुआ है अभी से हुकुम चला रहा है जाओ जाओ पापा चाहते है कि हमारी शादी हो विधी के साथ तो फिर किसी और को ढूंड़ो जो 17 घंटे नात भाड़के खड़ा रहे वही ठीक रहेगा मैं तो बस बता रहे है जुन्होंने क्या कहा है ठीक है तो फिर तुम्हारे पापा के लिए ढूंड़ते है तुम्हारी माम मान भगवान बिल्कुल कटीले पेड की तरह है मैं कटीला पेड हूं भूल नहीं हूं अरे बेनु अरे कर तो तेरी शादी थोड़ा रख जा मेरा पेशंस कत्म हो चुका दोस्त रिशी मैं तुमसे बात कहना चाहता हूं मैं चैनल में इसलिए नहीं कर रहा हूं कि मैं अकड़ के अलावा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए रिशी बिल्कुल सही वरना हम क्यों आवार व्यक्त करेंगे एक आदमी अपने घर आता है फ्रेश होकर इंतजार करता है कि बच्चे सो जाए दो घंटी टीवी देखता है कारी क्रम समाचार जिसको हम मीठा बनाकर प्रस्तुत कर देते हैं कहानी बदल जाती है बंद करो ये सब एटिट्यूट प्रॉब्लम हमेशा की तरह बिल्कुल अगर मेरा एटिट्यूट बदल गया तो तुम्हारे लिए काम करूंगा तुम्हारे चैनल के लिए किसी भी पेमिंट पर हालो हाँ रेडू मनिलाल एक शौकी एक्स्क सब्सक्राइब करें तरुभी पाते हैं कि अगरे रिशी क्या तेरा चैनल आज या आज रात को आनेर हो सकता है हमारे पास एक एक एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट है जो किसी के पास नहीं है बोल हाँ या ना हाँ बिल्कुल कि अग्या थे चैनल आज रात ही लॉंच होने जा रहा है सारी तैयारी कर लो शेय बजे तक प्रमोज चालू हो जाने चाहिए और हाँ एंबियाई आज रादस बजे लॉंच हो रहा है इस ख़वर के साथ पूरा शेयर और सटेट सक्टे में पर जाना चाहिए प्रमोज इं इसो कलरिफाई करके आगे फॉर्फट करें इससे हम शरीर के अंदरूनी पार्ट्स में भी शूट कर सकते हैं लेकिन इसके क्या जरूरत शिक्टी डिग्री वाइड विजिन के लिए काम आता है एवी डीटेल सिक्टम क्लियर होती हैं हाई रिजूशन है अच्छा शुरुवात कहां से करने इता ही कर लिया गाड़ी में शुरू कर दे अभी करना है अगर विजूल में तुम्हारा चेहरा नहीं दिखेगा तो इस वीडियो को बनाने से तुम्हें फायदा क्या होगा तुम आउन ओके वेड़ी रोलिंग भारत की राजनीतिय और राजन कर्था और लोक तंत्र पार्टी के प्रेसिदेंट भारत पिल्लाई को हम रंगे हाथों पकड़ेंगे देखते रहे उमीद करता हूं कि जो कहा है वह हम देख सकेंगे कि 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 रेडि तुम तैयार हो ना कैमरा सर कि अ भी घंडान आरण वह करेंड़ेट के का है प्रेंड बौब इंडेख और कि यह उर्म पी सार्श्काला जाया हो बिल्सटी देख निए जय को मैं बुलाई नियारे तुम अससरे है अजोड़ेगे पार्टी में अपार लिगे पार्टी मिलेगे दाहा है अधीड पूट झाल झाल सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब तर रागना है यह पिसको अफिस के ने रख दो अज़िए कि पुराना फ्रिज की रुपेयर कर वाया नया फ्रिज नहीं नहीं करी सकते हो गया अइसा ही हमारे बतन सर्व अलागे बिल्कुल और अनुके भी है कुछ आप अज मैं बहुत थक गया हूं आप लोगों से कल में मिलता हूं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है जाइए जाइए जाले आधा याँ कर दो कर दो एंसे को जा सकता है आए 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 नमस्क्राइब कि वर्गेस किसी को अंदर आने मत देना जब तक फैसला नहीं हो गया तब तक मुझे कोई उम्मीद नहीं थी पाठी के सदस्ट से तो नहीं मांदे सब लोग यहीं पे रोना धोना करते हैं दिल्ली तक तो कोई पहुंची नहीं सकता है इसलिए तो मैंने तुम्हारा प्रस्ताव मान लिया जो हाथ में होना चाहिए वो कहा है दे रहा हूँ बिल्कुल सच है यह चावी आपके फ्रीज किया है इसे रिपेरिंग के बाहने मैंने यहां मंगवा लिया था इसे देखकर आपको ठंठेक मिलेगी आपने जितना कहा लेकर आया हूँ गिल दीजिए यह राज्यसभा की सेट के लिए तो काफी है लेकिन जल्दी केंद्रिय मंत्री का थाज भी पहना दूंगा तब भूलना मत जिन्ता मत कीजिए मुझे इसकी तरह सब कुछ यहाद रहेगा हाहा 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 हाह वह वापस आ रहे है तुमारे पीछे पिल ले का घर कैनकना ठाईए चलो कुमान डड़ी अ मेर रेनु काination जंदाना में वेक्रेंगे साथ ठीज़वारता पे लिए गधैं कष़ेस कीगान्स यहां से आप सुरा जहिए आगे अगेत अच्प्क्न मिलेगां तो दो Settings का वंगला अलिक्रागरं कि स् लेअगे के और विकोने दें दो एकнего gamers कर रहा है कुछ नहीं उस गाड़ी में कौन गया वो गाड़ी वाला रास्ता पूछ रहा था इसले बता दिया हलो ऐसा यह अन्थनी बोल रहा हूं क्या बात है अभी तुम कहां पर हो हमने शक के अधार पर एक आत्मी को पकड़ा है मुझे शक है कि वह पत्रगार है क्या प्रेस रिपोर्टर यह लोग ऐसे पकड़के लाएं जैसे मैं कोई क्रिमिनल हूँ मैं एक नेशनल अवार्ड विनर जर्नलिस्ट हूँ ओके ओके हमारे इस राज्य में पुलिस वालने को रॉइटर्स का मतलब पता ही नहीं है आप लोग ज़रा बहार रू किये वेडू बैठिये नहीं ठीक क्या देखा और क्या शूट की है तुम चुप करो आप जो सोच रहे हैं वही इंफरमेशन मिली है मुझे बाद में पता चला कि वो सारी इंफरमेशन जूटी थी कैसे करता सर जब आये तो उनके हाथ में कुछ नहीं था ना उनके पास कोई बैग ना ब्रीफ केस था यानि क और सर वो वैन किसी M.B.I. चैनल की है वो चैनल आज रात ही लाँच होने वाला था टीवी पर मैंने नीज देखी है गाड़ी में कुछ नहीं मिला सिर्फ ड्राइवर ही था इसलिए उस ड्राइवर को जाने दिया M.B.I. News Bureau of India. Tonight at 10 p.m. we are launching अगर यह हमसे रिलेटेड है तो तुम्हें क्या चाहिए बताओ हम उसे अभी निप्टा लेंगे मैं तो अभी तेरी अर्थी निकाल दूंगा मुझे कुछ पता नहीं सच में कुछ पता नहीं सर वर्गेस हाँ एम्बूलेंस वाले को फोन करो दो मिनेट के अंदर यहां प फोन स्च बता रहाए नमस्कार बुटीविनिंग एन बी आई निउस बीरो आफ इंडिया जो सच है सही है वही समाचार और सच को किसी प्रमान की दरूत नहीं है एन बी आई पूरे सच के साथ मौजूद है और हमेशा रहेगा एक फ्रेश और नया चैनल होने के नाते हम आपके सामने एक एक्सक्लूजिव खबर के साथ धमका करने वाल परिशाने के लिए माफी चाता हूँ वर्गेस इनको जहां भी जाना छोड़ कर आओ तुम क्या अंध्य हो जाते हो भाई कौन मैं एम्बूलेंस कौन बुला रहा था यह खबर सच्ची होती तो हमें यहां से इमिडिट निकलना पड़ता सारा कैश क्या करते तुम अच्छा दो हजार तीन को जो भी हुआ उसे विस्तार से बताई यह कौन पादरी है देखिए आज तक मैंने जो कुछ भी कहा है विशिव हां क्या हुआ बेनू कहा है तेरे साथ ही तो गई थी रेनू तो महारा अंतिम समय तक इंजर्व करते रहे हम लोग तुम नहीं आये तुम्हें लगता है वो धोका देगी नहीं ऐसा नहीं हो सकता तुम परिशान मत हो क्यों ना हमी इस घटना को ओनेर कर दे और आज हम आपको ऐसे ही एक हिला देने वाले दृशित को बुरू करवाने जा रहे हैं जिसमें राच्य सभा के सदक्ष्यर राजन कर्था और करेंगे तुमने इसको दूसरे चनल में और करवा दिया मेरा तो चनल शुरू नहीं से पहले ही बंद हो गया तुम जो लॉंचिंग प्रोग्राम की बात कर रहे थे वह सारी बातें बखवास थी मैं तो मैं साथ बिजनस नहीं करता जाड़ों मैं यहां से भाड में चैनल जार और अधित भारता पिंद़ाई के घड़ से क्याम्रामें वेड़ू के साथ मैं रेनू का ऐसी है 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 कि अब हुआ हुआ है हुआ है कि है कि सार तुम है उसे कांट डॉप किया था लाइवर के बाद फिर वो किसी और गाड़ी निकल शुए भारत विजन चलते हैं कैसे क्या प्लिखख प्लिखग डिल्खषा गिंग, वुदर शेवा दिजना, मैं अए ह linking भी की वहat प्लिखोर का ही कि झाल भी कि युम्हाब व्यन्हार Divya Giving कम्यों से की में हैं शेखिकना ब SS युम्हें तंगasis जोन कि अज़ाथ है हलो व्याडू तुमने मुझे कितना नीचे तेख दिया मैं कितने उचाएं पर पहुंच गया था मैंने ये बताने के लिए फोन किया है जब घाओ गहरा हो तो उसका दर्द भी बहुत हो जाता है लेकिन मैं तुमको छोड़ने वाला नहीं देमोक्रेटिक पार्टी ने अपनी मीटिंग में ये फैसला लिया है कि भारतन पिल्लाई की प्रेजिदेंशल पोजिशन को खारिज कर दिया जाए उन्होंने विजलेंस से अग्रे किया है कि कर्था और भारतन पिल्लाई के खिलाफ चाश शुरू की जाए उमीद है कि ये ज आज बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी जो होता है अच्छे के लिए होता है अगर मैं एक दिन भी लेट होता तो मुझे घर की कचारी में हाथ मंदे खड़े रहना पड़ता माफी के लिए माप कर दो मुझे मैं नहीं माप करूंगा उसने मेरा नवी चनल बरबाद कर दि लेकिन अभी तक स्टेट बिंदरी है पान साल हो गए हमें अनराई बने अमने राजन करता के बारे में कुछ नहीं सुना यह सब उनी के आदमी है भागाओ इनको मुझे भूग लगी है तेरी बाइक का है बाइक निकाल है तुने अपने स्टाफ को सेलरी देदी हां देदी इसा कहां से है कहीं बड़ा हाथ मारा है तुमने उदार देने से मना किया तो मैंने तुम्हें भी बेच दिया कैसे हमें डी एसपी के कंटो पर सेल्ड फुटेज मेली थी किसी नगड़के ने रिसोर्ट पर शूट किया था मैंने वह फुटेज उसको देखाया और तुमार अब नाम का गलत इस्तमाल किया अब कहां गया अब इदर आप अधिन नाम कर गया तुने तुझा ज़ए अधिक पुलिस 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 यह क्या भी सलग में गुंडा कर दी कर रहे हो कुछ ने हम लोग एक्सेस कर रहे थे एक्सेस कर रहे थे मैं करवाता हूं एक्सेस ए इनने जी में डालो वेट मैं खोच चलता हूं अगर हाथ उट आये तो ठीक नहीं होगा कल सारे चैनल पर तुमारे असले चैरी की कवर स्टोरी बना कर चला दूंगा मुझे पकड़ने अब हो गई तो मैं क्या करूं सर यह रोज ऐसा ही ड्रामा करता है जब भी पुलिस वाले इसे किसी बीच रास्ते हैं पका लेते हैं तो यह चैनल का ड्रामा शुरू कर देता है कुछ नहीं है सर यह बशादियों में वीडियो शूटिंग करता है एक मिनिट मैं खुद चलत सब्सक्राइब करता है कि अधाइस को जीप में आजा आजा बैट जाए जाए फ्रांसिस इसकी बाइक प्लिस्टेशन लेगे जाओ एक लिटर पेट्रोल भी बरवादे ना हाँ चलो थाने बरवादा हूं पेट्रोल क्या करें खड़ें नहीं मैं नहीं उठूंगा अरे सब्सक्राइब कर दिया है पराम देर से बैंच लेया सोनी के लिए मुझे लॉक अप में बंद करो नहीं तो मैं यहीं सो जाओंगा मैं डेली रात को 10 मजे दूद पीकर सो जाता हूं मेरा टाइम हो गया कोई दूद ले अब यह आधे रात को कौन परिशान कर अगर कोई बहुत सब्सक्राइब को देना कल फोन करें मैं सो गया हूं है अलो कौन बोल रहा है क्या मैं रॉय्टर्स के स्ट्रिंग कैमरा में वेनू से बात कर सकता हूं है किस का फोन है साथ अना थाला इसे है चुप भेलो मैं एडवकिट मनीलाद केस क्या है वगिल साब आप बात को आगे मत बढ़ाईए उनसे कहना कि जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाए इंस्पेक्टर मैं बताता हूं क्या हुआ था कि जब आपका मुझसे सामना हुआ था आ तुम को नो यहां क्या कर रहे है मैं एडवकिट मनीलाल कुछ बात कर नीतिया आप से इस बारे में इस अब आउट इन एक्सक्रूसिव यह कितना एक्सक्रूसिव है यह तो कली पता चलेगा जब मुझे होश आएगा चलो चले अच्छा आप बताओ क्या एक्सक्रूसिव है आज तक नीउस चैनल के इतिहास में यह एक्सक्रूसिव न्यूस किसी ने नहीं दिखाई होगी लेकिन इस नीउस के लिए जान डाओं पर लगानी होगी मैंने जान बहुत बार दाओं पर लगाई है उसकी चिंता मत करो मामला क्या बताओ बताओ बताओंगा लेकिन उसके पहले मुझे तुम्हारी तरफ से एक कन्फरमेशन चाहिए एक्स्टूसिफ इंफरमेशन मुझे एक पर्टिकुलर चैनल से मिली है और उनी के लिए स्टूरी कवर करनी होगी उनका रिपोर्टर आपके साथ होगा कोई दिक्कत नहीं होगी अगर एक बार इंफरमेशन डिस्क्रोज हुई तो आप पीछे नहीं आठ सकते मिस्टर लॉयर वैसे मेरे भी कुछ एथिक्स है एक बार कमिट किया तो कर दिया अगरी लेकिन एक शर्थ है क्या करना कैसे करना मैं तैय करूँगा ओके मन्जूर है हम उस जगे पर पहुंच गये हैं यहां से ऑपरेशन आपको कवर करना होगा ऑपरेशन एक मर्डर और इसको प्लैन किया है केडला इस्टेट के बहुत ही पॉपिलर लीडर ने कि मैं इस तरह का काम नहीं करता हूं तुम किसी और को पुला ला लेनू वेनू प्लीज कौन है वो आदमी भार्तन पिल्ले की ग्रूप में एक आदमी है कौन है क्या यह मैं नहीं जानता लेकिन यह क्या बक्वास कर रहे हो मैं सिर्फ आपको अश्योर कर सकता हूं यह इंफोर्मेशन हंडिट परसंट जेनुविन है ठीक है मुझे जगा बताओ टाइम और डीट और जो रिपोर्टर मेरे साथ आ रही हो कौन है रेनू अब इस काम के लिए किसी और को ढूंड़ो मिस्टर वाकिल मुझे वापर सोड़ दो ए रेनू पहले मेरी बात तो सुनो रेनू अब तुम पीछे नहीं हट सकते तुम्ह पहले कि यह कहा कि कोई रिपोर्टर है मैंने तुमसे पहले को भूल जाओ इससे कुछ और समझो एक्सपाई तुम सिर्फ काम पर ध्यान दो एकदम प्रोफेशनल की तरह मैं बिल्कुल प्रोफेशनल हूं और यह बहुत ही रिस्की काम है मुझे कोई ऐसा चाहिए जो मेरे प्रोफेशनल इश्यूस बाहर रखो इस एक्सक्लूसिव से शोशल इंपक्ट क्या पड़ेगा तुम सिर्फ उस पर ध्यान दो अभी रेड़ू से बेटर कोई आप्शन ही नहीं है वेड़ू तुम जैसा कहोगे वैसा करेंगे है प्लीज पर मेरे एक शर्थ है जब मैं कोई काम करता हूँ तो मैं सिर्फ अपने तरीके से काम करता हूँ इस काम में मैं सारे डिसीजन खुद लूँगा मुझे किसी का इंटेफेरेंस नहीं चाहिए शेयो एक और चीज मुझे एक दीसी एंजी वैन भी चाहिए विदाउट एनी क्रू ओके जो भी विजुल भेजूँगा वही ओन एर किया जाएगा मेरे फुटेज में नो एडिटिंग और नो इंटेफेरेंस समझे अब मेरे अकेले की फीज दस लाक रुपए ये लोग एडवांस रखे रुकिये मेरी बात सुनिये मेरी शर्ते खत नहीं हुई है जो भी विजुल चलाया जाएगा उसकी एक स्क्रिप्ट विजुल एक्स्क्लूजिवली कवर्ड बाइड कैमरामेन वेनू किसी रिप प्रपेयर करने के लिए हमारे पास 12 घंटे हैं साही डिटेल्स रेनू के पास है ओके अब सारी जिम्मेदारी तुम दोनों पर यह है वेनू रेनू का शेकेन पो ज़रूरी नहीं है आरी वैसी फॉर्मालिटी के तौर पर बोल रहा था है बी प्रोफेशनल वेनू प्लीज क्याश उसके गाड़ी में रखते लाएं कोई इंट्रो नहीं कोई साइन ओफ नहीं फिर क्यों मेरे साथ जबरदस्ती चिपक रही हो मैंने सुचा अगर बदला लेने के लिए तुम फोटेज लेकर भाग गये तो इस तरह की घटिया हरकत करने वाली सिर्फ एक ही ओरत है और वो हो तुम वेनू एक चीज तो भूली गया उस लोकेशन में डियसेंजी का सिगनल बड़ा खराब रहता है अगर ऐसा हुआ तो हम बैन के बिना नहीं जा सकते ठीक है ठीक है अब तुम दोनों अपना प्लान त क्या मैं कुछ कह सकती हूं बिल्कुल नहीं सुन तो लो कहाना नहीं हम अगर कोशिश करें तो मन्ने वाले को बचा सकते हैं तुम जैसी धुकिवाज औरत ये बात कह रहे हैं कून तो होना ही है लेकिन अगर हम बीच में पड़े तो वो शायद बच सकता है ये तुमें लग सीरिस हो जाओं सच में अगर मैं हो गया ना तो तुम हॉस्पिटल के आई सीउ में पड़ी मिलोगी तुम्हारे खिलाब बहुत कुछ भरा पड़ाया अंदर तुम्हारे की कोई ज़ुरत नहीं है बस अपना मूँ बंद रखो मुझे जो करना है मैं करूंगा भार में कि थोड़ा पीछे की तरफ रहना मुझे चिपकने की कोशिश मत करना मुझे चिपकने वाले लोग पसंद नहीं है अशी अशी लेफ्ट लोग यहीं क्लब हाउस है यह तो शांदार प्रॉपटी इस पर तो केस चल रहा था सरकार ने 15 साल पहले इंक्वाइरी की थी यहां तो वाच्मैन भी नहीं है वैसे क्राइम कितने बज़े होने वाला है रात आठ से नौके बीच में ताइम तो ऐसे फिक्स किया ह जैसे कोई शादी का मूरत हो बाला है झाल कि अखेले डर तो नहीं लगेगा ना मैं उपर जा रहा हूं नहीं लगेगा अच्छा तुम यहीं इंतिजार करो कोड़ी देर बाद जर और बड़ जाएगा अगर था भी शूर किया तो जान से मार दूंगा कि अवा जूहे के कारण सोर मचाया है पूमें कपड़ा थूस लो आवाज नहीं करना है कि अवाज जाओेगा बड़ियन नहीं करना है झाल झाल क्या हुआ तुम्हें यहां कैसे पहुंची तुम उपर कैसे आगे मैंने छे साथ साल मार्शिलाद सिखा है प्लाट बल्ट हूँ है कार है अएका डिल्मँ रड़ा है अ हाँ ओलाभ वजड़ा है अ हुआमज़ अ हरा एकाई थाकई ऐसा ङकाई वे आप वे कर दो तो explosive तुम्हें यह आपएिगा तुम्हें एक उंप हम आउड़ा का अ शार्ण जोटो ! जुँँँ जुँँ तो ! जुँँँँ event! लिच más, जोटा। जोटो मुझे.. कशाव जोलो मुझे! जे को जोटो.. मेज़ मुझे माजे.. तुम्हारे कबूलने से मुझे वो सब कुछ वापस तो नहीं मिलेगा ना मेरी छवी मेरा वह था जो मैंने पांट सालों में बड़ी मेंस से कमाए थे सुगना अगर हम तुम्हारी जवान खिटे तो कैसा रहेगा जब तुम्हें एक चनल से मिलके हमें धोखा दिया तुम्हें अच्छी तरह से पता था मेरा इतने साल का पॉलिटिकल केरियर खतम हो जाएगा तो अब मैं तुम्हारा अंत कैसे करूंगा इसका मजा तो ले कैसे बहु कि जब में आके में बाज़िए हैंगा इसको सॉसिंत प्रॉड़ंदिकल के विग करता है विखाति जावब ने जाकर लड़का थोुछे जावा हैंगा दोर्सको एक्सوع जानलागा जांबंगा इसको प्रवाई टुड़ एक तर लुड़ गता तर लुड़ को तर लुड अपनेटरा लुड़ कर झाल प्रोड़े लुट रूब टूब लुट लुट अनुट विर लुट रवट लुट विर लुट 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 हेलो वेडू, हाँ, मैं अभी फुटेज अपलोड करने जा रहा हूं, भारत विजन के लोगों के साथ, ट्रोलिंग स्क्रिप्ट भी उपर चला देना, जब तुम स्विच आन करोगे, तब मैं यहां टीवी देखना शुरू करूँगा, अगर कोई भी एडिटिंग हुई, त सुनो, जैसी वीडू पुटेज चलाएगा, तुम अपनी स्क्रिप्ट भी चला देना, समझ गए? ठीक कैसर, इधर हूँ, गेट एडिविल दीएची, कैमरा एंड एबरीधिंग, विदिन हाफ एनार हमें भरतन पिलाई के घर पे पोँचना है, अच्छा सुनो, मैं रेश तो खादिया, मैं तो सब कुछ कभूल देना, मेरा इतने इंसाल का पोलिटिकल केरियर खतम हो जाएगा, तो अब मैं तुम्हारा, अंत कैसे करूँगा, इसका मजा तो देजूँ, जाकर लटना दूशको क्याम्रामान वेनु के साथ, मैं रेनुका अधी क्याती हूँ, बैग मुछे देदू, मैं समहार के नीचे ले आती हूँ चिछ अच्छे घटना स्थर से क्यांगा मैन वेनूं के साथ मैं देनूं का यह तो वही है कैमरा मैन और वोर विपोर्टर तर आपने तो कमाल कर दिया तिरफ आप दो लोगों ने मिलगे यह शूट किया अच्छा तो उसकी लास अभी वहीं लटकरी होगी हो सकता है पुलिस को अपनी चान बिन करने दो इन लोगों ने छुपकर सूट किया होगा अरे ने ठीक सामने से यह बचेंगे नहीं अब फिंटों के हाथ लग गए तो चल देखतें क्या होता है अगर पिल्लाई मना करेगा तो क्या हम जबर्दस्ति कर सकते हैं सर हमें क्लब हाउस के लिए थोड़ी और फोर्ट भेजने ही पड़ेगी ओके सर वो देखो भार्तन पिल्लाई के खर पिलीस कोंच के लगता है कर दो है अब देख रहा है भारत वी संद्व बर्दस्ति के सामने हैं अब देखा है कि सुधना का मरड़र्र अब भाही देखा जो तीव पर दिखाया गया पूलिस पैले ही और गटना इस तरफर पर पौँच चुकी है क्या चाहते हैं आप लोग जान से मानना चाहते हैं मार दीजी ना कोट और पुलिस के रहोते हैं आप सजा दे सकते हैं लेकिन पहले सच्चाई तो जान लीजीए तो मैं कुछ कहने की दर्शब नहीं है अब सब कुछ चीवी पर देखा है अब पुलिस इस उमसे पुछता आच चाही तब क्यों आप देगा सकते हैं अब बगें अब बटा बाब बटा बाब बटा बाब क्या अब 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 यहीं तो मैं कहना चाहरा था देखिए यह आपके सामने जिन्दा यहीं वो है जिसको मैंने मार के लटका दिया था ना अब मैं सच्चाई क्या बोलूं इनसे पूछ लीजिए अब अब मुझे कुछ नहीं पता है वो इसके बारे में पता है अब मैं टेकनिकल एक्सपर्ट नहीं हूँ आपको यादोगा आज से पांट साल पहले एक टीम में साथ ऐसा खिल खिला था जबकि मैं बिलकुल निर्दोष था जलो हाट लगा देंगे भारत वीजन को, चलो! ए रुप्जाओ कहा जा रहे हो जलत जलत रिकोर्ट दिखाती तुम लोग जाने ने ने भासो जल्दी सिराखे वैंन मे बेठो ए तुर हाँ जारी है तुर अबो जो बेठो अबो जो तुर यहां से राइट ले लो फ्लार फिजिन चलते हैं राइट लो मुझे स्टूडियो जाना है पक्वास मत करो स्टूडियो जाकर क्या करेंगे आहे हैं चलो अब शाता जाकर चलो कि यहां कि यूदर नेचे उत्रों पिला देने वाली दर्दनाव दृश्यों ने लोगों को भी हिला के रख गिया जो केरला से संबन देख था हर विजिन इसके पसारण किया था कुछ देर बात उस अहदली को मित खूशिक कर दिया गया वेनु बोल रहा हूं कहा हो तुम अपने घर पे हो मैं स्टूडियो में ह वह हूं बिल्दिंग के पिश्मेंट में तुमारी हिम्मत कैसो हूँ मेरी बिल्दिंग में जाने की आप मदद के लिए भारत पर जाओ जाओ उसके लिए एक्स के लिए थे ना वापे से उसनी के पाफ चले गए अब झाना तु पनेड़ियों को साथ में लेकर मद जाना व यहां में आकर इसी चहाई का सर रहे है जल्दी आउना यहां में आई अणके पिर नहीं आई है ए बागवान लगता बिना पिएा इसे मारजाओंगा प्रतन पिल्ले की घर की बाहर जब जनता आप इससे बाहर हो गई तो जनता भारत विजन स्टूडियो पहुँच गई उसकी बाद पुलिस वहाँ तब पहुँची जब जनता तोड़ पोड मचा रही थी जनता ने चैनल पे बहुत तोड़ पोड मचाई और सब कुछ सहत नहस कर दिया गलत न्यूज एलिकास करने पर चैनल के सीई ओ और डिरेक्टर विजे कुमार को पुलिस में जरिफ्तार कर लिया और जल्दी उनसे पूछ ताच की जाए इसकी अम्मा ने इंफरमेशन दी थी क ना कहीं का पेव गुफ ताला वह इंफरमेशन मुझे मिली थी विजे कुमार सर को नहीं क्या का अख उस इंफरमेशन की सारी डीदेल्फ मुझे मिली थी मुझे बताओ वह इंफरमेशन किसने दी थी medi बताओ ना बलो को उसी ने दी मणी लाल नने तो यह हो जिसने अमे दोगा दिया कि दἥ मणी लाल इनेसे बीएं जानती हूं जूट बोल रहा है वो और यह बात तुम कैसे कह सकती अ वो क्या भगवान है या तुमारा बाफ है वो मेरा भाई है मैंने आज तक जितनी भी एक्स्क्लूसिव न्यूस दी है उसकी इंफर्मिशन मुझे उसी से मिली है और उसकी इंफर्मिशन हमेशा सही होती है वो इनसेंट है पिल्लाई को गुल्दस्ता भेंट करना चाहिए उसने एक ही जटके में सब कुछ हासिल कर लिया जो उस रात उसने खोया था हां मैं सुन रहा हूं मिस्टर भारतन पिल्ले क्लब हाउस वाले घटना गलत साबित हो गई तो फिर क्या आप इसका भी दावा करेंगी कि जो पात साल पहले आपने जो गर्था सर से घूस ली थी क्या वो खबर जूटी थी क्या आप इस सच्चाई का दावा करते हैं मैंने ऐसा कुछ भी नहीं क दन्यवाद मिस्टर पिल्ले दन्यवाद अरे बाब रे देखना अब हो सकता मुझे ताम पत्र भी मिल जाये वह सब कुछ अब मुझे मिलेगा जो पांच सालों में मुझे सचिन गया था उन दोनों का क्या हो रहा होगा उनकी तो समझ में नहीं आ रहा होगा कि आखिर वो क सोचना है उसका तो केरियर ही खतम मैं उसी की तरह उसी की चाल चलूंगा सेम रूटीन सालेंट चेस करूंगा पिल्ले सर्थ माना कि यह सब खतानाक नहीं हो सकता पर यह भी संभव है कि वह लोग हमारे पीछे फिर से आएंगे लेकिन अभी नहीं वर्गेस वह बाहर नहीं जब तक मामला शांत नहीं हो जाता तब तक मुझे समय मिल जाएगा क्योंकि अब मुझे मुझे मंत्री की कुर्सी हासिल करनी है आने दो उनको बाहर प्यास तो लो मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा प्यास भूग लगे तो मुझे क्यों देख रही हूं मैंने कुछ कहा ही नहीं मैं कुछ नहीं दूँगा कोई खटकता रहा है कोई कोई है भाग कोई है कर दो कर दो कर दो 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 है ज़का रहा है कर दो दो थेंक यू बेंग आपके जिस्टाइब यहाँ यहाँ जरा उनको अदर बुला दिंख अज़ भॉब तर्ण यह विदियो इसने तो यह सारे ओरिजिनल फोटे शिए सर गठ काली मत भेजना इनको ओड़े व्यक्तर अब है इस सावित हो गया है कि सारी जूटे थे पूलिस में वेलुव रेनुका के खिलाव कीश तरश किया है बंद करो इसे अब हम क्या करेंगे क्या करेंगे अगर तुम्हारे दिमाग में कुछ हो तो बताओ उसके लिए हमें कानुनी दावपेज बता होने चाहिए मैं मनिलाल को बलाती हूं पर्मीशन क्यों मांग रही हो क्या मैं तुम्हारा पती हूं मेरा फोन भाही DSNG वैन में ही छूट गया तुम अपना फोन दे सकते हो क्या रोको स्पीकर आउन करके बात करना जो भी बात करोगी सुनिए मुझे इस जगह के बारे में कुछ मत बताना हूं है मेरे पास रहकर बात करो स्किट तो हलो मणी मैं रेनु बोल रही है रेनु कहां हो तुम तुम्हारा फोन भी नहीं लग रहा है कितनी टेशन हो गई थी मुझे रेनु देखो तुम किसी भी पार्टी मेंबर या फिर पुलिस वालों के हाथों में मत लगना सबी तु तुम मुझे ये बात साफ सा बताओ कि हमारे साथ ज्यादा रेनु अगर तुम पकड़ी गई तो बहुत बड़ी परिशानी खड़ी हो जाएगी देखो अगर पकड़ी गई तो तुम्हारी बेल कम से कम 40 दिनों दक नहीं होने वाली देनु मुझे तुम्हारी बहुत पिक्र हो रही है चो मैं बोल रहा हूं बहुत ज्यान से सुनना अगर कोई पुलिस के पास सरेंडर करता है तो उसे दो या तीन दिन में बेल मिल जाए अगर को एसे क्यों देख रहे हूं वह मुझे से प्यार करता है मुझे बचाना चाहता है इसलिए सब बोल रहा था तेरा मनीलाल तू और तेरे दोस्त सब एक जैसे हैं धोकेबाज कि खबरदार जो मेरे सामने से हीली तुम तो सब बताने वाली थी कि खबरदार आए कि एफ आई यार दर्ज नहीं किया गया है तुम्हारे खिलाफ अभीता बोलो अपराधी बनोगे या गवा है अभी भी टाइम है क्यों थो नहीं हां सर तुम बस इतना कहे दोगी रेणू पे तुमको भरोसाता और तुमने उसके कहने पर ही उस वीडियो को टेलीकास्ट किया उसके बाद तुम छोड़ दिये जाओगे और हाँ चैनल का हेड वेनू था ऐसा तुमको कुछ पता चला था बस और कुछ नहीं है इसके बाद भारत वीजन पहले की तरफ फिर से शूडू कर सकीएगा बोलो इस वेनू और इनू का वह दोनों तो भागे हुए है तुमको पता नहीं है क्या सॉरी सर लेकिन मैं उनका पीछा करने में लगा हुआ हूं क्या है यह यह यहां के नोटेंग की चल रही है क्या इसे पुलिस कलब से क्या तुम लाए हो नहीं सर पिल्लाई साब कुछ पूछना चाहते हैं सर कि आपने पूछा नहीं कि मैं उनका पीछा क्यों कर रहा हूं मुझे इतना भरूसा तो है कि वह दुबारा कोई ऐसी स्टोरी नहीं दिखाएंगे जिसमें एक आदमी मर जाया और वह फिर से जिन्दा हो जाए क्यों ना मैं उनसे मिलकर पूछ लूँ विन्नी जल्दी से ढू सुनो आज रात की दिस बज़े की निउस को निटले रतना समझ गया और हां उस रेणू की पॉपलेटे में सो खत्म करना हम लोगों को बागी चीजों को मैं समाल लूँगा और वेणू वो तो सिर्फ कैमरामेन था उससे जो कहा गया उसने वही किया हमें उसे बचाना ही हो होगा उसके बाद हम धमाका करेंगे वेणू के इंटर्व्यू के साथ सर इंटर्व्यू है होगा चुप रहो तुम जाकर अपना काम करो जाकर शाम की निउस की तैयारी करो चलो तुम लोग पी जाओ सेलरी सबको टाइम पर चाहिए अरे एक्सपी सोम राजन सार का पोन है हां हलो सर रिशी पुलिस तुमारे स्टोडियो में चापा मारने वाली है उन्हें शक है कि वेनू वहीं छुपा हुआ है है चलो कुछ काम है आओ तो नो अगर वह शूट गर दोनका कैमरा चीन ले ना और तभी वापस करना जब पूरी फोटेज डिलीट कर दो ठीक है एंदू शां रेडी है रेडी है रेडी वेशी आर अपनी पोलिशन पर ओना सिफ इंडिकेटर देखना चाहिए अजया प्रावलाम है उससे कुछ मत कहिएगा सिधा विचारा प्रौन है और तो या वात है ये तो अ वाज़ा को डा राहा है क्या वह कहा है वह तो तुछ वारा राउटर रेश्टिंगगर और आउटर इस्टिंग मेरे यहां कहां मिलेगा सर भारफ विजिन में काम करता है सर मेरे सॉस ऐसा खेल मत खेल तुम्हारे जैसोस अची तरह निबटना आता मुझे बता तहां चोपा रहा उसे सर कॉलर छोड़ दीजिए सब लाइब चल रहा है सब रिकॉर्ड है सर लाइब कोई बात नहीं मिश्टर रिशिकेश एक जिम्बेदार चैनल के हैड होने के नाते तो मैं पुलिस की मदद करनी चाहिए बहार में जाओ बिल्कुल मदद नहीं करूंगा तुमारी मेरा ओडियो कट करो कमीश रिशी का ओडियो बन करो अब देशे रिशी का कमाल ओके मिश्टर रिशिकेश अगर आपको इंफोर्मिशन मिले तो यह मेरा नमबर है तो इस पर फोन करना ठीक है चली अध्यान से यह लोग हमारी चिप्चपने कर लो यहां से आप जो देख रहे हैं वो सब पिछली घटनाओं से संबंदित है पुलिस वालों का विवहार मीडिया वालों से कैसा है थोड़ी दिर पहले हमारे इस्टूडियो में डेएस्पी बिन्नी आये थे उन्होंने जो लेखा वो आपको दिखाता हूँ मैं तुझे बाहर देखता हूँ कमीने तू बाहर तो मिल मुझसे अगर मैं आप पे इस चैनल में ना दिखूँ तो समझ जाईएगा कि मैं डेएस्पी बिन्नी की पुलिस कस्टेडी में हूँ धूटी ख़वर प्रसारत करने के संबंद में अभी अभी हमारे पास एक ताजा सरीन ख़वर आई है जिसका संबंद विवादास्पध हत्याकान फुटेश से है जिस कैमरामेन बैणू को पुलिस सरगरमी से तलाश कर रही है वो हमारे साथ फॉन लाइन पर जुड़ने व दिमाग हो रहा है मेरा इतने दिन होगे एक पैग्न नहीं पी पाया हूँ हलो तुझे सुनाई नहीं दे रहा क्या हां सुन रहा हूं बोलिए बैनु अतल में उस राप क्या हुआ था वो ना क्या था दारा का सारा उस पल्लाई का रचा ववा नाटक था और हमारे प्लान पे ऐसी लाद पड़ी है कि हलो बैनु हलो हलो एसे हालात मैं आप क्या कहना चाहते हैं मैं बताइए हमारे बीच कितने ये ऐसे लोग होते हैं जो अपने नीजी फोन कॉल्स को भी निउस के लिए इस्तमाल कर लेते हैं यह बहुत ही घटिया हरकत है अगर इस तरह का स्वार्ती रविया छोड़ दोगे तो देश का हला हो जाएगा थैंक्यों विश्टर बैडू एक थोटे से ब्रेक के बाद वापिस मुलाकात करते हैं अगर लेकिन हमें फ्लैट नंबर नहीं पता लगए अगर मीडिया का कोई भी आद भी रहता है तो हमें वहीं से शिरुवात करने चाहिए तो सब्सक्राइब तेरे सारे ऐसान याद है मुझे एक बार मदद मागी और तूने मुझे बेच दिया अरे वो सब छोड़ो तुम्हारे मोबाइल की बज़े से पोलिस ने तुम्हें ट्रेस कर लिया है स्वामराज सर ने मुझे कॉ इतनी रात को अब मैं कहां जाओंगा अभी वहां से निकलो तुम्हें करें कॉल करता हूं तुम्हें कि अब ने में अब अब आया है कि यह क्या कहां जा रहा है अब पुलिस ने हमें वो कभी भी यहां पॉन सकते हैं वो गॉड एक में बाशन जा कर आपनी वो अपस्ता कर आपप है वो अपस्ता कर आपप कर आपप प्लीज तरह गारी रोकोगे क्या कुछ जरूरी काम है क्या काम है क्या क्या है ये I want to pee अब तुम पकड़वाओगी घर पर नहीं कर सकती है मैंने रुपूंगा लेकिन तुम दर्वासा पंकर के चले गए थे चलो उत्रो अबाँ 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 अहाँ मैंने कि यह तो आम्बुलेंस थी है यहां तो तुम मुझे पकड़वाना चाहती थी अगर मैं इसा नहीं करते तो तुम मुझे छोड़के चले जाते मकार छूट मत बोलो तुम्हें कोई बाथरूम नहीं आया था मुझे पता चल गया था यह कहां जारी हो तुम में तो बाइक करके तुम्हारा इंतजार करने वाला था तो मुझे फ्लाट में क्यों बन किया था हां किया था मैंने तो क्या करोगी हां तो फिर मैंने भी ऐसे ही किया हम ऐसे किसी एको कॉम्प्रमाइस करना होगा ऐसे भगड़ों की तरह हम हर वक्त भाग नहीं सकते हैं जब तक मैं अप अब यहां गड़े वे मुर्दे मात उखाड़ो फ्लैस्बेक मत जाओ तुम रिपोर्टर मैं कैमरामेन चलो चलते हैं चलो बैठो इन्हीं सब बातों फसे रहेंगे तो पकड़े जाएंगे सब्सक्राइब है अलो हाँ बैनों सुपने के लिए जगाए मिल गई है अलबूचा के आगे से पहला लेप्ट लेगा हां देर किलोमेटर के बाद राइट साइड में तुम्हें एक लगणी का गेट मेलेगा मैं वहीं मिलता हूं हां ठीक है कौन था है कि रिशिट कि रिशिट हाई कि यह मेरे प्रेंड का जमना उसे वह बहार रहता है अगर अगर कुमा कि कि मैं कल सुबह बापस आता हूं है कल सुबह आज लाता हूं हेरिंग एड लेकर तेरे लिए और सारे निउस्पेफर भी लाना हां मुझे कुछ बताना है तुम्हें भारत विजिन ने तुम दोनों को फसा दिया विजय कुमार से बात पता चलिए मुझे यह सब कल उसको बता देना इतना ही नहीं और क्या दिल्ले की खबर है राउटर्स के जॉब से तुम्हें बेनों टर्मिनेट कर दिया गया है और कुछ और और कुछ नहीं है भारतन पर लेको मुख मंत्र की कूर्सी मिल जाए है सेंट्रल कमेटे के मिटिंग हुने वाले है बहुत जल्ब उसके हख में फैसला होगा है ठीक है जलता हूं अबू अबू ले कपड़े यह इसमें है यूश्पपर देना हाँ ले रशी साफ ने आपकी एड्रस मेंची है थांक्यू ले एरिंग एर्ड़ कि अब जब दो लोगों ने जो शोट किया था उसमें सब और इजनल फुटेज विसे हैं लेकिन और इजनल फुटेज के बना हम सच को सामने कैसे लाएं गे वह यह तो उसका असली प्लान था वही फुटेजी उसका असली सबूत था जब तक उस रेस्टराण में ड्रामा नहीं हुआ था तब तक की सारे खबर बिल्कुछ सही थी आगे की कहानी भारतन पिल्लेई ने लिखिए अगर ऐसा है तो राजन कर्था कहीं इसमें हाथ होगा पता चला है कि वह पिछले कुछ दिनों से कोच्ची में है वह उसी दिन इहाया जिस दिन तुम दिल्ली से यहा हमारे पास समय बस तभी तक है हमें सुगना को बात करने के लिए तैयार करना होगा क्यों बिल्कुल हम् हाथ हुआ हो दिन जाओ लिए उख राज़ इन इस मुद्धकर नार जो हुआ जुआ है जाला जलागे हो पेरा हाथ अरे आप जोना दिना एन हंस्पिडली जाना पड़े हाँ हमें हाँ सम्हाल के सम्हाल के अराम से अराम से अभी पिनो रहा है नहीं अभी कुछ ठीक लग रहा है कपड़े हमेशा अच्छे पहनते हैं आप खादी बहुत पसंद आपको ये टीवी बाले बकवास न करें इसलिए सब बकवास है है यह वहीं गाड़ी है जिद्रे टक करमारी कि अब भी बताते हैं असको अब भार मन निकली है मारे इतना उसको और यह जब क्या है हम भी तो यह जैनमर चालते हैं पहले यह मरा फिर वापस जिंदा हो गया आज के जमाने का अमर व्यक्ति है पहले तो फिर यह बताएगा कि यह आपके हैं सुगना हमने तुम्हें मरते हुए देखा था हम यह जंता को भी दिखाएंगे ताकि कंट्यूजन ना रहे ओके जब तुम अचानक कुछ समय बात जिंदा हो गए तो जनता भी कंफ्यूज हो गए और हम भी हम इस गुत्थी को सुलजाएंगे नहीं बलकि और उलजाएंगे तुम्हें ठीक उसी जगा उसी रसी से लटकाएंगे जब तक कि तुम सच में मरना जाओ हम इसको बड़े अच्छे से शूट करेंगे फिर चैनल में टेलीकास्ट करेंगे जनता पागल हो जाएगी कि किस पर विश्वास किया जाएंगे मैं गसम काता हूँ मैंने जान बूचकर कुछ नहीं किया मुझे सच में लगाता कि वो मुझे मार देंगे मैंने ही उस घूस वाली खवर के बारे में मनी लाल को इंफर्मिशन दी थी जिस खवर को आप लोगों ने गर्मा गर्म बना करके अपने चैनल पर चलाया था अभी कुछ दिनों पहले ही पिल लाइसर को पता चला कि उस खवर को आउट करने वाला आदमी मैं ही था मैं पिल है कर दो टो आई जाओ अट टो न मेरे साचल बारतम पिल लाइसर बुला रहे हैं है हलो कि यह जाए शर कि अचा है कि क्या कर रहा है कि क्या कर रहो यह चोड़ो पुझे तो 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 तुम्हारे साथ अच्छा ही होगा लेकिन मैं अच्छा आदमी नहीं हूँ को थो सबस्टें किए अच्छा रेडियो सर् उपर के चोई सेड़् मैं कैसा अच्छा आ किर दा अच्छा होगा ले जाके लटगा तो तुम्हारे जाने के बाद वो बापस आए इसके बाद वहां से उतार कर वो मुझे प्रलाई सर के घर लेकर गए जब जनता पागल हो रही थी तो उन्हों ने मुझे बाहर बुलाया मैं ही नकली आजमी था सर, वहीं नकली जिसकी हत्या होने वाली थी नकली? हां सर, उस किलब हाउस में एक और हत्या होने वाली है बिल्कुल ठीक उसी तरह जैसे मेरे साथ हुआ ठीक उसी तरीके से कौन कौन करे गाई मुझे पता नहीं सर लेकिन इतना दरूर पक्का है कि यह सब होगा जरूर और वो भी बारा की रात को तो मैं कैसे पता है यह सब मैंने पिल्लाई सरके असिस्टेंट वर्गिस के मुझे सुना था सर वो भी उन लोगों में शामिल था जिन्हों मुझे पकड़ कर लड़काया था वो कह रहा था कि जैसे हमारा काम खतम होगा हम यह से निकल जाएंगे हमारी टिकर्स अल्रेडी बुक हैं वो लोग तभी लोटिंगे जब पिल्लाई साब मोख्यमंत्री बद की शपत लेंगे अबू सार सुगना को लेकर जाओ और हॉस्पिटल में ड्रॉप कर देना तुम्हें पता है ना कि आप कौन मरने वाला है वो तुम हो तुम्हें मारकर पिल्लाई हमें इस चुर्म में फसाना चाहता है भागने की कोशिश बिल्कुल मत करना अगर भागोगे तो भी भाग न नहीं हुई है 12 को हम लोग वहां होंगे शूट करने के लिए डरो नहीं कुछ नहीं होगा सुगना तुम्हें तुम्हें आराम से जाओ अबू हाँ सुनो मनी लाल को कहो दोपहर से पहले मुझे मिले उसी ने यह सब शुरू किया है ना हलो मनी तुमसे ज़रूरी बात करनी है कल यहां जाओ अरे हुआ क्या बताओंगी हमने इस जमेले से निकलने का एक रास्ता सोचा है और तुम्हारी ज़रूरत है ठीक आता हूं क्या सोच रहे हो बिचारा वह बिचारा है कमाल का एक्टर है वो जूट बोलकर मगर मच के आं इसकी कहानी पर विश्वास करते हुए मैं और रेनु का बारा की रात वहां ओरिजिनल मडर शूट करने जाएंगे करता और उसके लड़के वहां हमारा इंतजार कर रहे होंगे क्योंकि उन्होंने हमें मारने का प्लान बनाया है सिंपल यह तो और भी मुश्किल पर मुश् प्लीस सरकार और मीडिया इसलिए बारा की रात को वहां जाने के अलावा हमारे पास कोई रास्ता रही है मैं जानता हूं यह जाल हमें फसाने के लिए बिछाय गया है अगर हम बच गए तो हम वापस सब कुछ हासिल कर लेंगे और पिल्लाई के राजनितिक जीवन कांथ हो वो घटना शूट करने जाएंगे चाहे कुछ भी हो जाए शूट तो करना ही है कितनी अजीब बात है हम जो शूट करने जा रहे हैं उसे कोई भी चैनल ऑन एर नहीं करेगा यहां तक कि यह एन बियाई भी नहीं हमारो तो बहुत छोटा चैनल है अगर तुम यह स्टोरी कि तो मैं भी इनवाल्वड हूँ ना मैं आऊंगी चाहे कुछ भी हो मैं आऊंगी तुम भी जा मुझे प्लैना आउट करने तो प्रश्चे कुछ दिनों से सिर्फ बात ही सुन रही हूं जिससे देखो वो सुना रहा है मुझे कोई सम्मान नहीं चाहिए ना मुझे कोई उम्मीद है और तुम लाइक भी नहीं हूं तुम्हें विश्वास दिलाने की मुझे जरूरत नहीं जिस पर विश्वास किया था वो तो कभी मेरे लिए आगे आया ही नहीं सुनो मुझे तुमारे कोई फाल तो बखवास नहीं सुनी मुझे भी क्या कहा ये एक सोशल इशू है जिसमें मैं भी इन्वाल्वड हूं तुम चाहे कुछ भी कहो मैं दूर नहीं रह सकती यह सब वो तुम्हें मरने से बचाने क क्या चल रहा है कि वहां सुगना की जगह तुम लोग मरने वाले हो तुम और वेनू तुम अब भी जाना चाहूँगी कि अगर यह सब जानने के बाद भी मैं वहां नहीं गई तो भी मर जाओंगी रिश्यी मुझे लगा था कि जब वक्त आएगा मैं बता दूंगी कि असल में क्या हुआ मैं तो एक सही मौके का इंतजार कर रही थी इसलिए मैं उसके साथ इस काम में जुड़ गई लेकिन मुझे कभी उसे सच बुलने का मौका ही नहीं मिला मैंने धुका नहीं दिया मैंने कोई चीटिंग नहीं की रिशी उस दिन जब पुलिस के डर से वेनु ने मुझे वैन में भेज दिया तब मैं अपने ही स्टूडियो के रास्ते सॉरी तुम्हारे स्टूडियो के रास्ते में ही थी ओ नो अब जल्दी करो 915 होकर है एडिट करके ओनेर होने का टाइम दस वजे हैं जिंदा मत करो रहे नो 15 मिनट में हमां पूल जाएंगे मनी काम हो गया मैं फोटेज लेकर स्टूडियो ही जा रही हूं रेनु मुझे पता है मैं तुम्हारे आसपास ही हूं अहां सब कुछ खत्म हो गया वेडू को पुलिस ने पकड़ दिया है क्या पुलिस तुम्हारा भी पीछा कर रही है अब क्या करेंगे मैं ठीक तुम्हारे पीछे हूं लेकिन हुआ में उस काड़ी सुद्रो और सीथे मेरी गाड़ी में आकर बैठ जाओ यहां तुम सेट रहा हूं अभू गाड़ी रोको पर रहे नो हमें अभू रोको ना जल्दी करो हमें दस बचे से ओनेर करना है हाँ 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 भारत विजन से सेलरी लेती हो और एंबिया के लिए काम करती हो लेकिन सर अब मैं आपकी स्टाफ नहीं हूं पार्स दिन पहले ही मैंने रिजाइन किया है हमें ऐसा कोई रेजिगनेशन नहीं मिला और अगर मिल भी क्या हो तो एक्सेप्ट नहीं करूंगा मनी गाड़ी रोको मुझे नीचे अतरना है मनी चलते रहो अगर गाड़ी रुकी तो यह फुटे सीधे भरतन पिल लेके घर पे टेली कास्ट होगा सीधे स्टूडियो चलो इस स्टोरी को भारत विजन पर चलाने के लिए दो लाग बात खातम अब इसके बारे में कोई बात नहीं करेंगे पैसे की बात नहीं है अगर तुम यह स्टोरी यहां पर चला देती हो तो जूनियर रिपोर्टर के बदले सीधे एडिटर की पोस्ट पर मैं तुम्हें बिना किसी प्रमैल्टी के बठा दूँगा समझी मनी इंसिग यह कहानी मैं उससे दे दूँ यह पिल्कुल नहीं हो सकता इतना बेवकुफ नहीं हो मनी इनके लिए यह चैनल्स की लड़ाई हो सकती है लेकिन मेरे लिए किसी के विश्वास की बात है मनी प्लीज मैं और वेनू हम लोग कल शादी करने वाले हैं सर प्लीज मुझे कोई ब इन्बियाई चैनल रिशी के लिए एक सपना रहे जाएगा और वेनू पुलिस के हिरासत में मैं इसकी कल्पना भी नहीं कर सकता कि उसका क्या होगा तुम्हारे पास इतना समय है भरतन पिल्लाई जब तक यह कॉल ना हुथ हुआ सर प्लीज मेरी बात तो सुनें सर रेनू क हमेशी खड़ाब हो जाएगा अलो है भारतन पिल्लाई सर हां भरतन पिल्लाई है उसके बाद से मैं बिल्कुल अकेली हो गई है कुछ समझ नहीं आया भारत विशंग की नौकरी के अलावे में पास और कोई रास्ता नहीं था रेनू यह बात तुमने पास साल तक गौड वेनू कभी बताता हूं रिशी नहीं वेन को ही पता चलना चाहिए उससे अभी मत बताओ वह ना वह मुझे अपने साथ नहीं ले जाएगा उससे जो जुड़े होते हैं उसकी बहुत कैर करता है प्रिस अभी मत बताओ हट अगे है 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 ऐसी कौन सी सीक्रिट मीटिंग हो रही हुए उनकी पहीं यह दोके बाद हमारे साथ दोबारा द्भुका ना करतें अबे तूसकी तरफ है या मेरी तरफ इसलिए मैं वैसा ही चाहती थी मनिलाल मैं कह रहा था इस शूटिंग में तुमारी बेहन की जान खत्रे में पड़ सकती है अपनी बेहन को समझाओ कि वो मेरी बात न डाले और कोई रास्ता है क्या तुमारे पास वो तो बताओ मनी मैं ब पता चल जाएगा पर इससे कैसे और कौन शूट करेगा क्लब हाउस या फिर उसके आसपास में शूट करना इंपॉसिबल नहीं है तो फिर आव बताता हूं पांसो मीटर दूर क्लब हाउस से आदा किलोमेटर दूर एक स्टेडियम में कैमरा लगाई है पावेलियन के कमरे को तेलेस्कोपिक लेंज के साथ हम वहाँ पर सेट करेंगे रिशी का कैमरा क्रूज को अपरेट करेगा हम ऐसा दिखाने की कोशिश करेंगी कि बारा की रात कूट हम सुगना का मडर कवर करने वाले क्लब हाउस में हम उन लोगों को चारों तरफ से खेर लेंगे उनके साथ हाथा भाई भी हो सकती है और शायद फिर वो हमें पकड़ लेंगे अगर पिल्ले करता वहाँ आएगा तो फिल्मी डायलोग मारेगा जरूर तो फिर ओडियो मेरी जेब में एक वोईस रिकॉर्डर भी होगा हमारे शूट करने के बाद तुम और अबू बीच में आ जाना देर मत करना दोस्परना जिन्दा नहीं बचेंगे आ जाएंगे सर मुझे चीज का डर है जिनको डर लग रहा है उन्हें आने की जरूरत नहीं है उसकी बात तो सुन ले क्या कहना चाहरी है बता रहे हैं अगर किसी वजह से हम ये शूट नहीं कर पाते हैं तो पिल्लाई औ और चैनल को शूट करने के लिए बलाएंगे जिसमें हमारी कोई इन्वाल्मेंट नहीं होगी इसलिए मनिनाल को बलाया है तुम अकेली उपर आना चाहते हो यह नहीं हो सकता यह स्टोरी सिर्फ नभी आई चैनल पर पर भाई कुछ नहीं सुनना मुझे इसी स्टोरी पर सा तो ठीक है फिर तुम यह कहानी नहीं कर रहे हैं अब हो गाड़ी निकालो रुशी तुनाइन इंडिया तुम्हें सार आप खोड़ी निकाल लीजे ना रुशी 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 क्या है कोई मर गया क्या यहां हर कोई अपना फाइदा सोच रहा है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है मेरा कैमरा ओपरेट कर लेगा यह अपूप सुनो मनी जानते हो परसो बारा तारिक है हम अपना कैमरा कल स्टेडियम में सेट करेंगे तुम और दो तीन चैनल को भी लग स्टेडियम के नौर्थ में इस गाड़ी को पार्क करना जब अन्धेरा हो जाएगा तब हम वहां आ जाएंगे सब कुछ तैयार कर लो अबू हां इंतिजार मत करना हमें टाइम लगेगा सब कुछ सेट अप करने में ओके अके हुए! छिले खरom और 1 और हुए! हाओ ! हाओ! किया हुआ? मचेर तुह दीना मचेर यहां पर जाद़ खुआ नहीं सकते हमें यहां बहुत यह लिमिट में काम करना पड़ेगा पहले सारी पॉसिबिलिटीज देखो और फिर एक जगा फिक्स कर लो बेलू क्या हुआ वेलू वहाँ कोई है अआ मुझे भी को फिल्टकू बाता पिल्ले? मेन, निशी ने दोखा दिया है, हमारा कैमरा भी तोट ग्या, यहां रुक्ते का कोई फादा नहीं। छोड़ा मुझे! वेनु यहां क्यों रुके हो चलो यहां से कुछ नहीं हो सकता क्यामरा भी तोड़ गया है हम शूट कैसे करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा ठीक है अपने आपको मुसीबत में नहीं डालना चाहती हो तो चलो मेरे साथ मुझे मरने की कुछ जादा ही जल्दी थी सर इसलिए मैं खुद ही यहां पर आ गया आपके सारे कैमरे तो यह पड़े हुए अब आप अपनी शूटिंग कैसे करेंगे क्या दिखाएंगे सारी जंता को कि अपना को पूँगारो जल्दी करो अपना हमां तो एक करो दो चलोगारो यह जोगारो दॉन्टार्यस करेंगे सब्साइस तो एक कार इंतल मझेव मेरे टो करोगारो एक भी दरोगारो यह जोगारो फिजिड का उसमनी करोंبة फो परोगारो का değer ミोर्रॉ्ठ nhà हुआतूआइब देख्राइब हुआ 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 डॉट डॉट जाओ छोड़ दा इसे इसकी बॉड़ी पर खरोश भी नहीं आनी चाहिए, इन दोनों को अधी लटकाना है, लेकिन मर्डर नहीं, आत्म हत्या लगनी चाहिए इतनी नस्दीक की चीज़ को शूट करने के लिए बाइनाकुलर क्यों लगा रहा था तु तुद जैसे कीड़े के लिए बिनाकुलर नहीं, माइक्रोस्कोप चाहिए, मैंने तुझे छोड़ू आए जाहिए लाइ लाइ पूर क्या रहा है कहा गया तेरे बाकी के सारे कवा वो चैनल वाले जो तुझे बीच में बचाना चाहते थे देखते कौन होता है जब तुमने इसे छोड़ा तभी मैं समझ गया कि दाल में कुछ काला है आशड़ देना बंदकर भुला उस खटिया आदमी को वो पिल्लाई कैमरी में हाथ हिलारता आप चुहे के बिल में चुप गया है ओ बंद तो तुम लोगों मनिलाल को भी इन्हीं लोगों ने पकड़ रखा है मैंने उसकी फोन की घंटी सुनी वह यहीं आसपास है मनिलाल बाहर आजा अभी थोड़ी सी जिजग होगी बाद में सब को श्रीक हो जाएगा वेडू मैं किसी फिल्म का डायलोग नहीं मारूगा यहाँ पे थोड़ी देर में यहाँ से दूर चला जाओंगा यह कोई मजाग नहीं है यह हकीकत है और यही सच्चाई है अगर मुझे बदला लेना होता तो मैं तुम्हारे साथ तो कुछ भी कर सकता भाई लोगों के बेड रूम और बातरूमे एक कैमरा लगा कर उनकी चीजे रिकॉर्ड करते हो और उसे मेडिया याख्टिविजम का नाम देते हो तुम लोग यही सही लाज है तुम लोगों का ठीक है तो दो मेडिया के लोगों ने आत्मत्या कर ली क्यों कि उन्होंने अपना माम सब्मान खो दिया क्या कहते हैं से तुम लोगों को आखिर में कुछ कहना है क्या मुझे तो नहीं कहना है लेकिन इसे कहना है तुम्हें साइन आफ नहीं सीधे खटना स्थल से क्यामरामेन वेनु के साथ मैंने रुका है यहां पे कैमरा है है अपने सारे लोगों से पहों कि यहां और कैमरे लगे हैं कैमरा मिले दो तोड़ के ठैको आप इस तरह से भॉप आई हमारे जान बचाने के रहे यह इनकी चाल है लटका दो इन दोनों को गहा है पीस्ट कि अपने कि अपने कि मशीने कहां लगाई है तो वह देखो आज एको कि इतने सारे कैमरे सगें कि इसी और चैनल के नहीं सिर्फ एनबी आई के हैं क्योंकि यह एनबी आई चैनल के लिए एक्स्क्लूजिव था मनिलाल जब रिशी वहां गुस्से से गया था तो तुम्हें लगा हम अलग हो गए जब भी उसकी जरुद पड़ी है वो मौजूद रहा है 24 गंटे जब मुझे पता चला कि वो तुम ही हो जिसने वो स्टोरी फिक्स की है भारत विजन के लिए मैं तभी समझ गया था कि तुम इंके दलाल हो कि दर्दो कान के नीचे जो करना कर लो इसके साथ पर मुझे कुछ नहीं करना है मुझे कुछ करना है यह कुछ परस्णल है कि चलो जारी कि इधरई साथ कि मेरी और लगें लेकिन कोई कैमरा नहीं ता वहीं पर तुमने e я इदर आओ वहार देहकर बोलो बोलो न क्याम्रमन वेनु के साथ मे रेनु का कामान वेड्यूं के साथ तुम्हारी रेनु का हुआ हुआ हुआ